पाड़ दो, कोंड देवस्य दंडः, कोंड देवह शिव राजस्य अभिभाव कह, गुरुह मंत्री चापी आसीद, सह अतीव न्याय प्रियह आसीद, एकदा, कोंड देवह राजुध्यानं प्रति गच्छती स्म, तत्र व्रिक्षे अनिकानी फलानी आसन, फलानी द्रिष् सह एकम फलं खादती स्म, तत्षणं एव तस्य विवेकह जागरितह, सह अचिंतयत, अहम केम अकर्वं, अनुमतिम विना, अहम राज्यो ध्यानस्य फलं अकादं, अहम दंडस्य पात्रं इति चिंतयत्वा सह राजसभाम अगच्छत, राजसभायाम राजासर्वे मंत्रिन अहम देवह अप्रिच्छत, राजन, यदि को अपी अनुमति विना राजसंपतेह, उप्योगम करोती चेत, तस्य कदंडः इति? एकह मंत्री अवदत, तस्य हस्त चेदः उचितः इति, अन्या अवदत, सत्यम, तस्य हस्त चेदनम एव कर्नियम, कोंड देवह गंभीरत पूर्वकम अवदत, तरही मंदक्षिन हस्तम छेद्यतु भवान, कि मर्थम? इति आश्यरेन अप्रिच्छत राजा, कोंड देवह अवदत, अनुमतिम विना भवतह, उद्यानात अहम भलम अखादम इति? राजा अवदत, भवान अजानन एव अप्राधम अकरोत किल, तदर्थम दंड़ मास्तु इति? कोंड देवह न अंगि कृत्वान, सह उक्तवान, अप्राधम कृत्वान अहम अता अवश्यमेव दंडनियह इति? राजा अवदत, अहम दंडम न दास्यामी इति? तरही अहमेव आत्मानम दंडयामी, अध्यारभ्य, अहम कदापिमम दक्षिन हस्तस्य प्रयोगम न करिश्यामी, इति प्रतिज्याम करोमी, इति कथ्यत्वा सह आजीवनम प्रतिज्याम अपालियत? ध्यातव्यम, त्वा, लिप करके के अर्थ में ये प्रतिया लगाते हैं, कत्वा, मित्वा धातु के बाद लगता है, कुछ धातु में धातु और प्रतिया के बीच ये आजाता है, कुछ में नहीं, जैसे पठित्वा, भूत्वा, यदि धातु से पूर्व कोई होता है तो कत्वा ना लगा कर लिप लगता है लिप यद हातों के साथ लगाते हैं उप जमा गम जमा लिप बराबर उप गम में है त्वा और लिप के साथ दुतिय विभक्ति का प्रयोग होता है